नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल। दोस्तों, अगर आप Moto Edge 50 series का कोई भी फोन यूज करते हो, जैसे कि Moto Edge 50 Pro, 50 Ultra या 50 fusion, तो इस फोन में आपको मिलता है Adaptive Clock Widget का शानदार फीचर। तो बाय डिफॉल्ट आपके होम पेज पे शो होगा इस तरीके से ये क्लॉक विजेट। यहाँ पे आपको शो करेंगे तीन चीजें, टाइम, डेट और बैटरी लेवल। हालांकि आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाओगे। आप इसके स्टाइल को, शेप को, एलिमेंट को, कलर को और जो ट्रांसपेरेंसी है उसे चेंज कर पाओगे अपने हिसाब से। और एलिमेंट्स में आपको मिलते हैं चार ऑप्शंस। हालांकि आप एक विजेट में दो ऑप्शंस को इनेबल कर पाओगे, जैसे कि air quality index, battery level, step count और अलार्म इन्फो। तो आप भी अपने फोन में इस तरीके से इन क्लॉक विजेट को कस्टमाइज कर पाओगे काफी शानदार तरीके से। तो सबसे पहले आपको प्लेस करना है क्लॉक विजेट को। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है। नीचे होगा यहाँ पे विजेट्स का ऑप्शन, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे है मोटो विजेट, इसे ओपन कीजिए। सबसे पहला होगा इसमें अडेप्ट, इस पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए होम पेज पे। तो आपको अब यहाँ पे मिलेंगे अलग-अलग ऑप्शन, जैसे कि पैनल शेप, पैनल स्टाइल। तो यहाँ पे अब आपको मिलेंगे अलग-अलग ऑप्शंस। तो आप जो पैनल का शेप है उसे चेंज कर पाओगे। यहाँ पे मिलेंगे आपको छह अलग-अलग शेप, इस तरीके से आप शेप को चेंज कर पाओगे। फिर यहाँ पे आपको मिलते हैं छह अलग-अलग पैनल स्टाइल, तो आप इन्हें भी चेंज कर पाओगे। यहाँ पे है डिजिटल, एनालॉग और वेदर इन्फो। फिर यहाँ पे है डिस्प्ले, मतलब कि आपको कौन-कौन से एलिमेंट को शो करना है इस पे, जैसे कि बैटरी लेवल, डेट और वेदर स्टेटस। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे बैटरी लेवल शो नहीं करना है तो मैं इसे ऑफ करूंगा। अब आपको यहाँ पे केवल शो करेगा डेट और वेदर। तो जिसे आपको शो करना है उसे ऑन कीजिए, जिसे आपको शो नहीं करना है उसे ऑफ कीजिए। और नीचे है ओपेसिटी, मतलब कि ट्रांसपेरेंसी। तो आप जो ट्रांसपेरेंसी है उसे भी यहाँ से चेंज कर पाओगे जीरो टू हंड्रेड परसेंट। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे सेट किया है सिक्सटी परसेंट, तो आपको बैक जाना है। तो आपको मिलेगा इस तरीके से आपका नया क्लॉक विजेट। तो ये है क्लॉक विजेट अलग-अलग शेप और अलग-अलग स्टाइल में। तो आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज करके होम पेज पे प्लेस कर पाओगे। हालांकि आप अपने फोन में इस तरीके से Adaptive Clock Widget को भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जो सेम विजेट है उस पर लॉन्ग टैप करना है। आपको यहाँ पे मिलेगा साइज को एडजस्ट करने का ऑप्शन। आपको डॉट्स पे ट्रैक करना है इस तरीके से दोनों साइड से। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ये Adaptive Clock Widget. इसलिए इसे कहते हैं अडैप्टिव विजेट, मतलब कि आप अगर इसके साइज को चेंज करोगे तो इसकी स्टाइल भी चेंज हो जाती है इस तरीके से। अगर आप इसे करोगे बिगर में तो ये हो जाएगा Adaptive Clock Widget. अभी इस विजेट को भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाओगे। तो आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है। फिर यहाँ पे है पेंसिल का आइकन, उस पे टैप कीजिए। तो यहाँ पे भी आपको मिलते हैं छह अलग-अलग पैनल शेप और छह अलग-अलग पैनल स्टाइल। अब स्टाइल में आपको मिलते हैं छह अलग-अलग स्टाइल, दो है एनालॉग, तीन यहाँ पे है डिजिटल और एक है वेदर। तो अगर आपने एनालॉग पे सेट किया होगा तभी आपको मिलेगा शेप का ये ऑप्शन। आप देख सकते हो आप जो शेप है उससे चेंज कर पाओगे। अगर आपने यहाँ पे डिजिटल को इनेबल किया है तो आप जो शेप है उसे चेंज नहीं कर पाओगे। तो अगर आप चाहते हो शेप को चेंज करना तो आपको एनालॉग पे सेट करना होगा स्टाइल को, तभी आप शेप को चेंज कर पाओगे इस तरीके से। तो मान लीजिए अभी फिलहाल मैंने सेट किया है इस शेप को और इस स्टाइल को।
फिर यहाँ पे है ओवल स्टाइल, तो इसमें है सिटी नेम और वेदर, डेट और टाइम, तो आप इसे इनेबल कर पाओगे। अभी फिलहाल मैंने सेट किया है सिटी नेम और वेदर, इसलिए मुझे यहाँ पे ये शो कर रहा है। हालांकि आप इसे चेंज कर सकते हो इस तरीके से। फिर यहाँ पे आपको शो होंगे दो अलग अलग एलिमेंट, हालांकि आप इसे अपने हिसाब से चेंज कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं चार अलग अलग ऑप्शंस, हालांकि आप किसी भी दो ऑप्शंस को प्लेस कर पाओगे, जैसे कि ये है alarm, air quality index, battery level और स्टेप काउंट। मान लीजिए मुझे लेफ्ट में प्लेस करना है स्टेप काउंट को, तो मैं इस पे टैप करूंगा। तो हमने Step Tracker को इनेबल कर दिया है, मतलब कि आप कितने स्टेप चलोगे यहाँ पे आपके स्टेप काउंट शो होंगे। फिर राइट में मैं चाहता हूँ एयर क्वालिटी को प्लेस करना, तो मैं इस पे टैप करूंगा, मतलब कि मेरे प्लेस पे एयर क्वालिटी इंडेक्स कितना है यहाँ पे शो होगा। और ये है ट्रांसपेरेंसी को चेंज करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से ट्रांसपेरेंसी को चेंज कर पाओगे इस तरीके से। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे सेट किया है हंड्रेड परसेंट, तो आपको बैक जाना है। अब आपको इस तरीके से मिलेगा आपका क्लॉक विजेट। और इस विजेट में अच्छी बात है कि आप किसी भी एलिमेंट पे टैप करके उस पर्टिकुलर ऐप को ओपन कर पाओगे, जैसे कि ये है क्लॉक ऐप, ये है वेदर ऐप। अगर आपने बैटरी लेवल यहाँ पे सेट किया होगा तो बैटरी सेटिंग्स ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे है स्टेप काउंट। तो अगर आप चाहते हो स्टेप काउंट आपके फोन में काम करे तो आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा गूगल फिट को, ये आपके फोन में पहले से होगा। अगर नहीं होता तो आपको इसे डाउनलोड करना है प्ले स्टोर में से। तो गूगल फिट को डाउनलोड कीजिए, फिर आपको स्टेप काउंट पे टैप करना है, कंटिन्यू कीजिए। आपको यहाँ पे अपनी इन्फो सेट करनी है, जैसे कि जेंडर, बर्थडे, वेट और हाइट। फिर कीजिए नेक्स्ट, टर्न ऑन, परमिशन को अलाउ कीजिए। तो हमने स्टेप काउंट को इनेबल कर दिया है और आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे अपने स्टेप शो कर रहे हैं और ये रियल टाइम में अपडेट होता रहता है, मतलब कि जैसे आप स्टेप चलोगे वैसे यहाँ पे जो काउंट है चेंज होता रहेगा। और आप अगर इस पर टैप करोगे तो आपको मिलेगी डिटेल में जानकारी, इस तरीके से कैलोरी, डिस्टेंस और आपके स्टेप्स, और इस तरीके से आप डे वाइज भी अपने स्टेप्स को ट्रैक कर पाओगे। आप अपने विजेट के कलर को भी चेंज कर पाओगे। हालांकि अभी यहाँ पे शो कर रहे हैं पिंक कलर, अगर मुझे इसे चेंज करना है तो मुझे होम पेज पे लॉन्ग टैप करना होगा और यहाँ पे है पर्सनलाइज, इस पे टैप कीजिए, कलर्स पे टैप कीजिए और आप यहाँ से कलर को चेंज कर पाओगे। अगर मुझे प्लेस करना है रेड तो मैं रेड करूंगा, सेव, तो अब मुझे यहाँ पे शो करेगा रेड कलर अपने विजेट के लिए, आप देख सकते हो। और अगर आपने अपने फोन में डार्क मोड को ऑन किया होगा तो आपको शो होंगे इस तरीके से आपके क्लॉक विजेट, जो काफी शानदार लगते हैं डार्क मोड के साथ। अगर आप ट्रांसपेरेंसी को जीरो पे सेट करोगे तो आपको इस तरीके से शो होगा ये क्लॉक विजेट। अगर आप ट्रांसपेरेंसी को सेट करोगे हंड्रेड परसेंट पे तो आपको शो करेगा इस तरीके से ये विजेट। तो मान लीजिए आपको अब इसे एडिट करना है तो आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, पेंसिल के आइकन पे टैप कीजिए तो आप यहाँ से इसके शेप को या स्टाइल को चेंज कर पाओगे जब चाहे तब। ओवल स्टाइल को आप यहाँ से चेंज कर पाओगे और जो एलिमेंट्स है आप यहाँ से इन्हें कस्टमाइज कर पाओगे। फिर यहाँ पे है ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन, तो मैंने मान लीजिए यहाँ पे सेट किया अभी फिलहाल फिफ्टी परसेंट पे, तो मुझे शो होगा इस तरीके से मेरा एक क्लॉक विजेट।
तो इस तरीके से आप अपने Moto Edge 50 Series के किसी भी फोन में इस क्लॉक विजेट को इनेबल कर पाओगे। इसे कहते हैं Adaptive Clock Widget और इसे आप काफी अच्छे से कस्टमाइज भी कर पाओगे। और इसके जरिए आप अपने डेली Step Tracker को भी इनेबल कर पाओगे, मतलब कि आप कितने स्टेप चलते हो आप उसे जान पाओगे रियल टाइम में इस विजेट के जरिए। दोस्तों तो ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे Instagram पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।